नमस्कार, आप देख रहे हैं Dainik Bhaskar Uttarakhand uttarPradesh। मैं हूं आपके साथ Sapna Pandey. आइए डालते हैं एक नजर उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश की खबरों पर। मार्च के अंत में दो दिन की हड़ताल से अटकेंगे 500 करोड़ के काम, बैंक, बीमा, पोस्ट ऑफिस में काम रहेगा ठप। निजीकरण के विरोध में विभिन्न कर्मचारी यूनियनों ने 28 और 29 मार्च को देशव्यापी हड़ताल का ऐलान किया है। इस दो दिवसीय हड़ताल की वजह से बैंकों में भी कामकाज ठप रहेगा। इससे पहले शनिवार और रविवार को भी काम नहीं हुआ है। वित्तीय वर्ष के आखिरी सप्ताह में हो रही इस हड़ताल से नैनीताल जिले में ही करीब 500 करोड़ के नुकसान की आशंका जताई जा रही है। यूनिफॉर्म सिविल कोड पर गरमाएगा सदन, 29 से शुरू हो रहा है नई सरकार का पहला विधानसभा सत्र। उत्तराखंड की पांचवी विधानसभा के पहले सत्र में यूनिफॉर्म सिविल कोड का मुद्दा गरमा सकता है। उत्तराखंड में नई सरकार इस मुद्दे पर सदन में चर्चा करा सकती है। विधानसभा के इस सत्र में सरकार की ओर से लेखानुदान भी पेश किया जाएगा। विधानसभा का सत्र 29 मार्च को शुरू हो रहा है। इस सत्र के दौरान पहले दिन राज्यपाल का अभिभाषण होगा, जबकि 30 मार्च को सरकार अगले चार महीनों के लिए 5000 करोड़ के करीब का लेखानुदान पेश करेगी। हरीश रावत ने साधा कांग्रेसियों पर निशाना, बोले मेरा इंतजाम कर बेटी को हराने में लगे थे। विधानसभा चुनाव में कांग्रेस और खुद की हार से आहत पूर्व मुख्यमंत्री हरीश रावत ने बिना नाम लिए कुछ कांग्रेसियों पर भी निशाना साधा है। हरीश रावत ने कहा कि कांग्रेस ने कुछ लोगों ने बाप का इंतजाम करने के बाद बेटी की हार का भी इंतजाम कर दिया था। आने वाले दिनों में ऐसे लोगों को बेनकाब किया जाएगा। अपने फेसबुक पेज पर एक पोस्ट साझा कर पूर्व मुख्यमंत्री हरीश रावत ने उन्हें और उनकी बेटी अनुपमा रावत को हराने के लिए साजिश रचने का भी आरोप लगाया है। भगवानपुर में गत्ता फैक्ट्री में तो उत्तरकाशी में एक आवासीय भवन में लगी आग, लाखों का हुआ नुकसान। उत्तराखंड के भगवानपुर और उत्तरकाशी में आज सुबह आग लगने की घटना सामने आई है। दोनों घटनाओं में लाखों रुपए का नुकसान हुआ है। पहली घटना में भगवानपुर के मोहितपुर गांव में सुबह साढ़े छह बजे गत्ता फैक्ट्री में संदिग्ध परिस्थितियों में आग लग गई, जिसे भगवानपुर दमकल विभाग की टीम ने मौके पर पहुंचकर काबू में किया। तो वहीं दूसरी घटना में उत्तरकाशी के थाना बड़कोट की है, जहां एक आवासीय भवन में सुबह करीब साढ़े चार बजे आग लग गई, जिसे प्रभारी निरीक्षक बड़कोट गजेंद्र दत्त बहुगुणा के नेतृत्व में बड़कोट पुलिस, फायर व एसडीआरएफ की टीम ने काबू पाया।
बुलेटिन में आज के लिए बस इतना ही। जाने से पहले एक संदेश, कोरोना संक्रमण अभी खत्म नहीं हुआ है, तो इससे बचे रहने के लिए समय पर वैक्सीन लगवाएं, मास्क पहनें और सामाजिक दूरी का ध्यान रखें। और बाकी खबरों के लिए देखते रहिए Dainik Bhaskar Uttarakhand, uttarPradesh।